तो आज हमारे साथ वरिष्ठ जन कवि जवाहरलाल जलज जी है। स्वागत है सर आपका जन सरोकार मंच।
आज फिर कुछ कविताओं के लिए, कुछ कविताओं की प्रस्तुति के लिए प्रिय देवेंद्र जी ने हमसे आग्रह किया। मैं कुछ कविताएँ प्रस्तुत कर रहा हूँ। मैं प्रस्तुत कर रहा हूँ पहली कविता। क्योंकि कविता पर ही, केवल कविता पर ही नहीं, गद्य लेखन, पद्य लेखन, साहित्य की जितनी भी विधाएँ हो सकती हैं, देवेंद्र जी सारी विधाओं को समेटे हुए हैं अपने चैनल में। लेकिन साहित्य तो हितेन सहितम होता है, सबका हित ही करता है, लेकिन विशेषकर कविता कविता सारी विधाओं से काफ़ी ऊपर मानी जाती है। इसलिए कविता बहुत ज़रूरी है। अब क्यों ज़रूरी है, इस विषय पर मैं एक छोटी सी कविता प्रस्तुत कर रहा हूँ। भाई देवेंद्र जी, शीर्षक है कविता का, कविता बहुत ज़रूरी है। सत्य मानिए धरा लोक में कविता ही है। सत्य मानिए धरा लोक में कविता ही है, जो जग के कल्याण के लिए ही जनती है। ज़ोर जुल्म के महिषासुर को निश्चित ही वह दुर्गा बनकर के हनती है। कविता ही है जो अंतस की मरुस्थली में मनुष्यता का वृंदावन विकसाती है। रिश्तों के मुरझाए हुए चमन में भी चाहत राहत की बहार बुलवाती है। कविता ही है जो यथार्थता के ही बोल बोलती है। कविता ही है जो झूठ फरेब जालसाजी की जमकर पोल खोलती है। साहस की ऊँची सीढ़ी पर चढ़ती है। साहस की ऊँची सीढ़ी पर चढ़ती है। प्रतिरोधों की नई कहानी गढ़ती है। कविता ही है जो दुखियों, असहायों से सच रखती है। मज़बूत मोहब्बत कोई भी तो बतलाए, कौन आंक सकता है आखिर इस दुनिया में सही सही कविता की कीमत।
कविता ही है जो जीने का मूल मंत्र सिखला देती है। अति निष्ठुर विकराल काल तक को भी बेसिक, अति निष्ठुर विकराल काल तक को भी बेशक खेल खेल में बुरी हार का दरवाज़ा दिखला देती है। कविता ही है जो सचमुच में भय का भूत भगाती है, चेतनता की महाशक्ति का सूरज नया उगाती है। पापों के पापों के सांपों के शीस कुचलने को नित। इस कविता की अंतिम पंक्तियाँ हैं, पापों के सांपों के शीश कुचलने को नित देती ताकत पूरी है और जीवन युद्ध जीतने खातिर कविता बहुत ज़रूरी है, कविता बहुत ज़रूरी है, कविता बहुत ज़रूरी है। ये कविता ज़रूरी है, ये कविता आपके सामने प्रस्तुत हुई। दूसरी कविता का शीर्षक है उस दिन, और ये भी कविता पर ही केंद्रित है। जानबूझ करके मैंने एक कविता पर ही केंद्रित एक आध कविताएँ प्रस्तुत करने का काम किया। उस दिन शीर्षक है, जिस दिन कविताई की दुनिया, जिस दिन कविताई की दुनिया दानवता के घोर कहर से बुरी तरह से डर जाएगी, जिस दिन कविताई की दुनिया दानवता के घोर कहर से बुरी तरह से डर जाएगी, जिस दिन करुणा की कन्या की अंतिम सांस ठहर जाएगी, उस दिन सच मानिए साथियों, उस दिन सच मानिए साथियों, मानवता की महीयसी भी तड़प तड़प कर, चीख चीख कर, अपनी छाती पीट पीट कर मर जाएगी। करुणा की बस्ती को पूरी वह सूनी कर जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद। तीसरी कविता है, जीऊँगा ज़िंदगी भरपूर, जीऊँगा ज़िंदगी भरपूर, यथार्थता की ही भूमि पर रहकर, यथार्थता की ही भूमि पर रहकर विचारों की वाटिका को संवेदना का जल पिलाकर खिलाता रहूँगा लोकधर्मी सर्जनाओं के फूल।
खिलाता रहूँगा लोकधर्मी सर्जनाओं के फूल, हटाता रहूँगा जीवन की पगडंडी के शूल, बुलाता रहूँगा नैराश्य के आकाश में आशाओं के घन, बुलाता रहूँगा नैराश्य के आकाश में आशाओं के घन, विकसाता रहूँगा मन की मरुभूमि में भी मनुष्यता का मधुबन, तनाता रहूँगा चेतना का बितान, साधता रहूँगा सब दिन सही प्रतिरोधात्मकता की कमान, करता रहूँगा प्रतिकूलताओं की चुनौतियों को सहर्ष स्वीकार, ललकारता रहूँगा निष्ठुर काल को भी लगातार, और कहता रहूँगा यही कि चाहे, और कहता रहूँगा यही कि चाहे कितने भी टूटे मुझ पर मुसीबतों के पहाड़, किंतु तब भी टूटने नहीं पाएगा, फूटने नहीं पाएगा, होने नहीं पाएगा जीवन का दर्पण चकनाचूर। बनूँगा, बचूँगा जरूर, टूटने नहीं पाएगा जीवन का दर्पण चकनाचूर, बचूँगा जरूर, जीऊँगा जिंदगी भरपूर। शीर्षक है कवि रचता है। कवि रचता है कविता, जुगाड़ के दरवाजे से घुसकर पुरस्कार हथियाने के लिए नहीं। कवि रचता है कविता, जुगाड़ के दरवाजे से घुसकर पुरस्कार हथियाने के लिए नहीं। राज दरबारियों के आगे पीछे पूंछ हिलाते रहने के लिए नहीं, उन्हें बिरदावली की शब्दावलियाँ परोसने के लिए नहीं, कुबेर की कुर्सी को लपकने के लिए नहीं, बल्कि कवि रचता है कविता, बल्कि कवि रचता है कविता बहाने के लिए संवेदनशीलता की सरिता। कवि रचता है कविता बहाने के लिए संवेदनशीलता की सरिता, बचाने के लिए जूझती हुई मनुष्यता का जीवन पहुँचने के लिए आखिरी आदमी तक जानने हेतु उसका सुख दुख करने के लिए पाषाणी हृदय में भी रसवत्ता का संचार महसूस कराने के लिए, धरती का दर्द फूंकने के लिए अमानवीयता, अत्याचार और घोर शोषण के विरुद्ध महाक्रांति का स्वर। बहुत बहुत धन्यवाद देवेंद्र जी।